हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो मैं फिर से हाजिर हूँ आपके सामने एक बहुत ही मज़ेदार टेस्टी सी रेसिपी लेके। जी हाँ, आप बिल्कुल सही समझे हैं, हमारी आज की रेसिपी है आइसक्रीम। हम जो आइसक्रीम बनाने वाले हैं वो बहुत ही इजी है, बहुत ही फटाफट से और बहुत ही इजीली घर में बन जाएगी सिर्फ चार इंग्रेडिएंट से। और बिल्कुल हमारी जो आइसक्रीम है वो मार्केट स्टाइल की और मार्केट क्वालिटी की होने वाली। चलिए तो हम अपनी आइसक्रीम तैयार करते हैं। हाँ जी, तो हमें ये होममेड आइसक्रीम तैयार करने के लिए चाहिए मिल्क, कस्टर्ड पाउडर, क्रीम यानी कि मलाई और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर। हाँ जी, तो सबसे पहले हमें अपना जो भी हमने मिल्क लिया है, थ्री कप मिल्क मैंने एक भगोने में ले लिया है। उसे अच्छे से चलाते हुए हमें गर्म करना है। ये ध्यान रखना है कि हम उसे अच्छे से चलाते रहें ताकि जो साइड्स में हमारी मलाई जमती जाएगी उसे हम उसी में मिल्क में हमें मिक्स करते जाना है। उसके साथ ही साथ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप उसमें चीनी ऐड कर लीजिए। आइसक्रीम थोड़ी मीठी ही अच्छी लगती है तो थोड़ी सी ज़्यादा ही चीनी रखिएगा। अब उस चीनी को भी अच्छे से मिक्स करते हुए हम दूध को गर्म करते जाएंगे तब तक जब तक कि वो मिल्क जो है थोड़ा थिक हो जाए। अब हमें तैयार करना है कस्टर्ड मिल्क। उसके लिए हमें थोड़ा सा ठंडा मिल्क लेना है। आप ध्यान रखिएगा, कस्टर्ड मिल्क तैयार करने के लिए ठंडा ही मिल्क लीजिएगा, गर्म मत लीजिएगा, वरना कस्टर्ड जब हम उसमें मिलाएंगे तो लम्स बन जाएंगे। फिर उसमें हम अपना कस्टर्ड पाउडर दो तीन चम्मच लेके उसे अच्छे से घोल लेंगे ताकि उसमें कोई से भी लम्स ना बने। बिल्कुल ईजीली बहुत अच्छे से उसका पेस्ट तैयार हो जाएगा। फिर जो हमने ये कस्टर्ड मिल्क तैयार कर रखा है उसे बाकी के मिल्क में हमें धीरे धीरे ऐड कर देना है चलाते हुए। एक साथ ऐड मत करिएगा वरना सारा जो हमारा कस्टर्ड मिल्क है वो बॉटम में जमा हो जाएगा और उसकी एक परत सी जम जाएगी। इसलिए उसे धीरे धीरे चलाते जाएं और धीमी गैस कर लें अपनी और अच्छे से मिलाते हुए ऐड कर लें। देखिए कितना कितना अच्छे से मिक्स हो गया और बनाते बनाते गाढ़ा होने लगा है। उसके बाद हमें गैस बंद कर लेनी है। दो तीन मिनट जो हमारा मिल्क है उसको रेस्ट दे देना है। उसके बाद जो हमने मलाई रख रखी थी उसको हमें थोड़ा थोड़ा ऐड करते हुए इसमें चलाते हुए सारे मिल्क में ऐड कर देना है बहुत अच्छे से, ताकि कोई भी मलाई जमे ना उसमें। और कभी भी चलाते हुए गर्म दूध में मत डाल दीजिएगा गैस ऑन में। अगर आप ऐसा करेंगे तो मलाई की क्रीम निकल जाएगी, मतलब घी निकल जाएगा। तो हमें जो मलाई ऐड करनी है वो गैस बंद करने के बाद ही करनी है। हमारी आइसक्रीम का मिक्सचर जो है वो रेडी हो चुका है। अब इसे नॉर्मल टेम्परेचर में आने के बाद हम इसे कंटेनर में पोर कर देंगे। कंटेनर हमें याद रखना है कि हमें एयर टाइट कंटेनर ही लेना है ताकि किसी भी तरीके का मॉइस्चर जो एक्स्ट्रा का है फ्रिज का वो उसमें ना जाए। तो अच्छे से उसमें पोर करने के बाद जो मेन ट्रिक है वो ये है कि आपको एक लेनी है पॉलीथीन। कोई सी भी पॉलीथीन ले सकते हैं, कोई दूध की या नॉर्मल यूज़ वाली। मैंने यहाँ पर ऑनलाइन शॉपिंग वाली पॉलीथीन ली है, उसको कट करके जार के साइज़ का, कंटेनर के साइज़ का इसके ऊपर रख दिया है और उसके ऊपर से कंटेनर का लिड लगा दिया ताकि किसी भी तरीके का कोई मॉइस्चर जाने का चांस ही ना रहे। फिर इसको हमें तकरीबन छः से सात घंटे के लिए डीप फ्रीज़र में रखना है, अच्छे से जमा लेना है आइसक्रीम को। फिर हम उसे छः सात घंटे के बाद निकाल के चेक करेंगे कि आइसक्रीम जमी है कि नहीं।
हाँ जी तो छः घंटे के बाद हम अपनी आइसक्रीम चेक करेंगे, जो कि बहुत अच्छे से जमकर सेट हो चुकी है। अगर छः घंटे में आपकी आइसक्रीम नहीं सेट हुई है तो कोई इशू नहीं है, आप उसे फिर से रख दें और जमने दें, अच्छे से जम जानी चाहिए, जितनी हार्ड ये जम चुकी है आइसक्रीम। अब इसके बाद हमें अच्छे से इसको आराम से तोड़ तोड़ के मिक्सचर के जार में एक ऐड कर लेना है और ऐड करने के बाद उसे बहुत ही प्यार से, इत्मीनान से धीरे धीरे मिक्सी में चर्न कर लेना है। एक साथ हाई स्पीड में नहीं चर्न करना, उससे जो आइसक्रीम है वो मलाई मलाई जैसा टेक्सचर हो जाएगा या फिर उसका घी निकल आएगा, तो वो चीज़ हमें नहीं करनी है। हमें आइसक्रीम तैयार करनी है, इसे उसे अच्छे से रोक रोक के मिक्सी में तैयार करना है। ये देखिए कितने अच्छे से जो हमारी आइसक्रीम है वो स्मूथली तैयार हो चुकी है। अब हम इसे फिर से उसी जार में पोर कर देंगे और उसके बाद फिर से कुछ घंटों के लिए फ्रीज़र में डाल देंगे और इसको हम अच्छे से डैप कर लेंगे ताकि कोई भी इसमें एयर बबल ना रहे और आइसक्रीम अच्छे से जम जाए। अब उसी पॉलीथीन से मैंने उसे अच्छे से ढक दिया है और लिड लगाने के बाद मैंने उसे तीन चार घंटे के लिए तकरीबन फिर से फ्रीज़र में डाल दिया है। अगर तीन चार घंटे में नहीं जम रही तो कोई इशू नहीं है, आप एक आध घंटे ज़्यादा रख सकते हैं। चार घंटे बाद जब मैंने इसे निकाल के देखा तो देखिए कितने अच्छे से हमारी जो आइसक्रीम है वो तैयार हो चुकी है और वो देखने में बिल्कुल वैसी ही लग रही है जैसे कि जो हम मार्केट से आइसक्रीम लाते हैं उसी तरीके से। अब हमें उसे अच्छे से अपने कप में, ग्लास में या कटोरी में जिसमें आपको निकालना है उसमें निकाल लीजिए। उसको अच्छे से निकालने के बाद आप उसको अपनी मनचाही गार्निश से सजा सकते हैं। प्लेन खाना चाहें तो प्लेन भी खा सकते हैं। देखिए आइसक्रीम कितने मज़ेदार सी बन के तैयार है और कोई देख के इसे कह भी नहीं सकता है कि ये आइसक्रीम आपने घर में तैयार की है, इसे बाहर से आप नहीं लाए हैं। यही तो टैलेंट है हमारी रेसिपी का। चलिए, तो मैंने यहाँ जो आइसक्रीम है वो तीन तरीके से सर्व करी है। एक जो है वो मैंने ड्राई फ्रूट्स के साथ डेकोरेट करी है, उसके साथ दूसरी जो है मैंने चॉकलेट के साथ डेकोरेट की है और तीसरी मैंने प्लेन ही रहने दी है। आप चाहें अपनी मर्ज़ी से कैसे भी इसको सर्व कर सकते हैं, कैसे भी चाहें खा सकते हैं। देखिए आइस हमारी जो आइसक्रीम है वो कितनी मज़ेदार से तैयार हो चुकी है। खुद खाइए, फ्रेंड्स को खिलाइए और साथ में एंजॉय कीजिए। और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, खुद भी सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स से भी सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली मेम्बर्स से सब्सक्राइब कीजिए, घर में जितने फ़ोन हैं सबसे सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल को हिट बनाइए और हमें अपना प्यार देते रहिए, हमारे चैनल को देखते रहिए, हमारी सारी रेसिपीज़ को ट्राई करते रहिए। Thank you.